हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी लोग का स्वागत है हमारे पतंजलि के शॉप में। दोस्तों, आज हम पतंजलि का एक खास प्रोडक्ट रिव्यू करने वाले हैं आप सभी लोग के लिए, और यह प्रोडक्ट बहुत ही खास है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को आप शुरू से आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, यह प्रोडक्ट है पतंजलि का रोगन बादाम शीरीन, और आज हम इसी के बारे में विस्तार से आप सभी लोग से चर्चा करेंगे कि रोगन बादाम शीरीन होता क्या है, कैसे इसका इस्तेमाल करना चाहिए, क्या फ़ायदे होते हैं, क्या नुकसान होते हैं, सभी चीज़ों को एक एक करके हम जानेंगे। उससे पहले दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी ही स्वास्थ्यवर्धक जानकारी आप लोग को बराबर मिल सके। दोस्तों, रोगन बादाम शीरीन यह पतंजलि का प्रोडक्ट है और यह हंड्रेड परसेंट बादाम का तेल है। इसमें कोई और भी तेल का मिलावट नहीं है। इस पर लिखा गया हंड्रेड परसेंट प्योर, यानी पूरी तरह से यह शुद्ध है और इसमें केवल बादाम का ही तेल है। इसकी पैकिंग की बात करें दोस्तों तो पैकिंग काफ़ी अच्छी की गई है। इसके ऊपर प्लास्टिक का भी लेयर है और ये साठ एम एल का पैकेट है। और इसके रेट की बात करें दोस्तों तो यह डेढ़ सौ रुपये में अवेलेबल है और एक्सपायरी डेट इसकी दो तीन साल के लिए है। अगस्त 2020 में बनाया गया है और जुलाई 2023 में इसकी एक्सपायरी डेट है। तो काफ़ी लंबे समय तक ये चलने वाला है और इसे आप आराम से यूज कर सकते हैं। पतंजलि का रोगन बादाम शीरीन दोस्तों आप पतंजलि के किसी भी छोटे बड़े शॉप से खरीद सकते हैं। आरोग्य केंद्र से भी इसे आप आसानी से मंगा सकते हैं। इसके अलावा ऑनलाइन की भी सुविधा है, आप ऑनलाइन घर बैठे इसे अपने घर पे मंगा सकते हैं। तो काफ़ी सुविधाजनक है इसे लेना। और रेट की बात करें दोस्तों तो रेट भी काफ़ी कम है। इसके फ़ायदे बहुत ही ज़बरदस्त हैं क्योंकि यह प्योर बादाम का तेल है और इसमें कोई भी चीज़ का मिलावट नहीं किया गया है। इसके अलावा बहुत सारी कंपनी भी इस तेल का इस्तेमाल करती हैं, इस तेल को बनाती हैं, लेकिन पतंजलि का जो प्रोडक्ट होता है वो काफ़ी विश्वसनीय होता है। और मैं तो इसे सालों से यूज करता हूँ और पतंजलि का हमारे यहाँ शॉप भी है, तो काफ़ी अच्छा लगता है और काफ़ी कुछ इसके फ़ायदे भी हम लोग को देखने को मिलते हैं, इसलिए हम लोग का विश्वास इस पर बना रहता है। तो चलिए देखते हैं इसको अंदर से खोल के। इसकी पैकिंग दोस्तों बहुत अच्छी की गई है और चलिए खोल के देखते हैं कि ये बादाम रोगन शीरीन अंदर से दिखाई कैसा देता है। डब्बे के अंदर दोस्तों देखते हैं तो ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है रोगन बादाम शीरीन पतंजलि का। और प्लास्टिक के डब्बे में इसकी पैकिंग है, काफ़ी अच्छी लग रही है और येलो कलर में ये दिखाई दे रहा है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों इसकी पैकिंग। और छोटे से डब्बे में है, इसे केयर करना काफ़ी आसान है, आप इसे कहीं भी लेके जा सकते हैं। और इस पर भी सब कुछ लिखा गया है, इसके प्राइस रेट, एक्सपायरी डेट, कैसे इसका इस्तेमाल करना है, क्या फ़ायदे होते हैं और सब कुछ इस पर लिखा गया है। आपको आप इस पर भी देख सकते हैं। इसका जो पैकिंग काफ़ी अच्छा किया गया है और लुक इसका बहुत अच्छा लग रहा है दोस्तों।
तो काफ़ी अच्छा है। तो चलिए जान लेते हैं अब इसके फ़ायदे के बारे में भी कि आखिर Patanjali का जो ये rogan badam shirin है हमें क्या-क्या फ़ायदा पहुंचाता है। दोस्तों, बादाम का जो सबसे बड़ा फ़ायदा होता है वो होता है दिमाग के लिए, मेमोरी के लिए। जिनको मेमोरी अपनी तेज़ करनी है वो इसका सेवन करें। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके सिर में दर्द रहता है, स्ट्रेस की समस्या रहती है, तो भी आप इस तेल से अपनी सिर की मालिश कर सकते हैं। इससे भी आपको काफ़ी आराम मिलेगा। rogan badam shirin दोस्तों ये आपकी इम्यूनिटी को भी बढ़ाने का काम करता है, यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी यह बढ़ा देता है। इसके अलावा अगर आपके सिर में दर्द रहता है, नींद न आने की समस्या रहती है, तो भी आप इस तेल का इस्तेमाल करिए। इससे आपकी सिर दर्द की समस्या दूर हो जाएगी और आपको नींद भी बहुत अच्छी आएगी। एक और जो इसका सबसे बड़ा फ़ायदा है दोस्तों वो यह है कि ड्राई स्किन के लिए यह काफ़ी असरदार है। इसके अलावा अगर चेहरे पर आपके दाग धब्बे हो गए हैं, आंखों के नीचे काले घेरे हो गए हैं, तो भी आप इस rogan badam shirin का इस्तेमाल ज़रूर करिए, क्योंकि इसका इस्तेमाल करने से आपकी जो रूखी त्वचा होती है वो मुलायम हो जाएगी। और आंखों के नीचे अगर आपके काले घेरे हो गए हैं तो भी आप उस स्थान पर इस तेल से मालिश करें और सुबह फ्रेश पानी से धो लें। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपकी जो ड्राई स्किन है और आंखों के नीचे जो काले घेरे बन गए हैं वो पूरी तरह से समाप्त हो जाएंगे और आपकी त्वचा खिली खिली और निखरी और जवान नजर आएगी। जिनकी हड्डियों में दर्द रहता है, हड्डियों को अपने मजबूत बनाना हो, वो लोग भी इसका इस्तेमाल करें। इसके अलावा अगर मसल्स को आपको मजबूत बनाना है तो भी आप इस तेल का ज़रूर इस्तेमाल करें। इसके अलावा दोस्तों इस तेल का इस्तेमाल करने से पेट से संबंधित कई बीमारियां दूर हो जाती हैं। rogan badam shirin की जो तासीर होती है वो गर्म होती है, इसलिए सर्दियों के मौसम में लोग इसका इस्तेमाल काफ़ी करते हैं। वहीं गर्मियों में इसका इस्तेमाल कम हो जाता है। बादाम का तेल दोस्तों बालों के लिए भी बहुत अच्छा होता है। आप इस तेल का इस्तेमाल अपने बालों की मसाज के लिए भी कर सकते हैं। अगर आपका सिर दर्द कर रहा है, आपके बाल बहुत जल्दी टूटते झड़ते हैं, बालों में बहुत ज़्यादा रूसी हो गई है, तो भी आप इस तेल से अपने बालों की मसाज करें और सुबह इसे शैम्पू से धो लें। कुछ ही दिनों में देखेंगे कि आपके बाल लंबे, घने और काले हो जाएंगे और सिर दर्द की समस्या भी पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। देखा दोस्तों आप लोगों ने rogan badam shirin के कितने सारे फ़ायदे हैं और रेट काफ़ी कम है, लेकिन इसके फ़ायदे बहुत ही ज़बरदस्त है। रूखी त्वचा हो, डार्क सर्कल हो, पेट से संबंधित कोई समस्या हो, सिर दर्द की समस्या हो, दिमाग से संबंधित कोई समस्या हो, बालों से रिलेटेड कोई समस्या हो, इन सारी समस्याओं का समाधान इस rogan badam shirin से आप बिल्कुल ही आसानी से और नेचुरल तरीके से कर सकते हैं। चलिए दोस्तों जानते हैं अब badam rogan shirin का इस्तेमाल हमें कैसे करना है और कितनी मात्रा में करना है, एक दिन में हम कितना बार इसे कर सकते हैं। दोस्तों इसका इस्तेमाल आप दूध के साथ करिए, हल्का गुनगुना वो भी, और दिन में आप एक ही बार इसका इस्तेमाल करिए तो भी काफ़ी है। आप हल्के गुनगुने दूध में पाँच से दस एम एल इस बूंद को डालिए और फिर इसका सेवन कर जाइए। छोटे बच्चों को बहुत ही कम मात्रा में या इस्तेमाल न करने दें। 18 वर्ष से ऊपर के बच्चे इसका इस्तेमाल करें। दोस्तों, जाड़े के मौसम में आप इसे लगातार यूज कर सकते हैं, लेकिन गर्मियों के मौसम में आपको इसका इस्तेमाल काफ़ी कम करना है और कम मात्रा में करना है। इस चीज़ का आप ध्यान ज़रूर रखें। और एक बात और दोस्तों, इस चीज़ का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर की सलाह ले लें। पतंजलि चिकित्सालय में भी जाकर आप आरोग्य केंद्र से आसानी से इसके बारे में सलाह ले सकते हैं, वो भी निःशुल्क। पतंजलि के हर आरोग्य केंद्र पर जो डॉक्टर बैठते हैं वो निःशुल्क में परामर्श देते हैं और दवाइयाँ लिखते हैं, तो काफ़ी अच्छा होता है आपके लिए। आप वहाँ से भी आसानी से इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं और इसका सेवन कर सकते हैं। इसके अलावा इसका इस्तेमाल महिला और पुरुष दोनों लोग कर सकते हैं। प्रेग्नेंट लेडी भी इसका इस्तेमाल कर सकती हैं, बशर्ते यही है कि वो लोग भी एक बार ज़रूर अपने डॉक्टर की सलाह ले लें, तभी इस चीज़ का इस्तेमाल करें तो उनको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, कोई नुकसान नहीं होगा। बाकी यह पतंजलि का हर्बल, नेचुरल और आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है, इसके नुकसान तो नहीं होते हैं, इसलिए साइड इफ़ेक्ट इसके न के बराबर होते हैं। लेकिन इसका इस्तेमाल आप सही तरीके से सही अनुपात में करेंगे तो आपको ज़रूर इसका लाभ होगा। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। हमें उम्मीद है आज का video आप सभी लोग को पसंद आया होगा। तो video को कर दीजिए लाइक और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। video को अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सकें। दोस्तों, हमारी शुरू से यही कोशिश रहती है कि हम आप तक सही व सटीक जानकारी लेकर आएँ और आपके सामने video को सही तरीके से प्रेजेंट करें, ताकि आप सही तरीके से उस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी पा सकें बिना किसी भ्रामक जानकारी के। चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब ताकि ऐसी ही स्वास्थ्यवर्धक जानकारी आप लोग को आगे भी मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों अगले video में एक नई जानकारी लेकर। तब तक आप सभी लोग स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।